नमस्कार उत्तराखंड, मैं भावना और स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सब, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आज डेट है 8 नवंबर और टाइम जो हो रहा है सुबह के बज रहे हैं 7:20 और मैं आई हूँ नीचे। यहाँ पे जो है हमने एक अलग सी जगह पे बनाया हुआ है चूल्हा, जिसमें हो रहा है पानी गर्म। आजकल ठंड के मौसम में हम इसी तरीके से एक जगह पे चूल्हा बना देते हैं और उसमें जो है बाहर पे पानी ही गर्म करते हैं। अंदर इतना पानी गर्म नहीं हो पाता है रात में, क्योंकि जो है सभी को नहाना होता है और हमें कपड़े धोने के लिए और सबसे ज़्यादा तो बर्तन धोने के लिए हमें गर्म पानी चाहिए होता है, क्योंकि हमारे पहाड़ पे ठंड के मौसम में आप बर्तनों से इस तरीके मतलब ऐसे ही बर्तन नहीं धो सकते हो ठंडे पानी से, तो इसलिए ना पानी गर्म करना बहुत ज़रूरी होता है। तो हमने अलग से एक जगह पे चूल्हा बना के जो है पानी गर्म करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा पानी भी जो है ना गर्म हो चुका है, तो अब मैं इसको निकाल के लेके जाऊँगी अभी थोड़ी देर में। तो यहाँ पे जो है मैं लकड़ियाँ लगाने के लिए आई थी और इससे हमें क्या होता है कि हमें आग सेकने को भी मिल जाती है और हमारा पानी भी जो है गर्म हो जाता है। वैसे तो अंदर हमारे किचन के साथ साथ एक अंगीठी बनी हुई है, लेकिन वहाँ पे भी इतना पानी गर्म नहीं कर सकते क्योंकि साथ में किचन है, तो क्या होता है कि धुआं धुआं हो जाता है। इसलिए वैसे जब इमरजेंसी होती है तब जाके हम अंदर जो है चूल्हा जलाते हैं अंगीठी में। तो यहाँ पे देखिए मेरे अच्छी खासी आग जल गई है और वैसे ना सबसे ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम होती है आग जलाने में, मुझसे आग जलती नहीं है, तो बड़ी मुश्किलों से वैसे तो ये आग मम्मी ने जलाई हुई थी। तो यहाँ पे मैं सिर्फ आई थी लकड़ी जलाने के लिए। तो ये देखिए इसी तरीके से हमारे वहाँ पे जो है ठंड के मौसम में आग जलाई जाती है। गर्म पानी लाने के बाद मैं आ गई थी छत पे फूल तोड़ने के लिए और काफ़ी ज़्यादा ठंडा लग रहा है, तो यहाँ पे आई हूँ पूजा के लिए फूल तोड़ने। और साथ ही साथ जब हमारे वहाँ पे पोछा लगता है तो धेली पे जो है फूल रखे जाते हैं। तो वैसे तो अभी ज़्यादा फूल हो नहीं रहे हैं क्योंकि गेंदा अभी हमारा खिला नहीं है। तो चलिए फिर फूल तोड़ के लेके जाती हूँ और करती हूँ काम, और मिलूँगी आपसे मैं थोड़ी देर बाद। खाना खाने के बाद जो है धूप भी आ गई थी, तो मैं छत में आ गई थी झाड़ू लगाने के लिए। जैसे ही मैंने आधा झाड़ू लगाया तो देखा कबूतर का बच्चा जो है यहाँ पे धूप सेकने के लिए आ गया था। और जितना भी मैंने झाड़ू लगाया हुआ था ना, तो उस कूड़े के में से बीन बीन के ये कुछ खा रहा था।
देख ही नहीं रहा हो।
तो मैंने सोचा कि इसके लिए मैं जो है चावल ले आती हूँ नीचे से। तो जैसे ही मैं चावल लेके आई और मैंने इसे चावल का दाना दिया तो इसने थोड़ा सा भी नहीं खाया और वहाँ से उड़ के दूसरी जगह पर बैठ गया। तो फिर मैंने जो इसके लिए जितना भी मैं चावल लेके आई थी वो मैंने एक जगह पे रख के जो है अपना जो है झाड़ू लगाने लग गई थी। तो यहाँ पे रेगुलरली आजकल हमारा ना छत में झाड़ू लग रहा है क्योंकि शादी का टाइम है, तो कुछ ना कुछ चीज़ें जो हैं रोज़ हमें सुखानी हो रही हैं। वैसे तो झाड़ू हम लगाते ही हैं, लेकिन आजकल जो है रेगुलरली हमें झाड़ू लगाने पड़ रहा है। तो और यहाँ पे आपको छत में जो है कपड़े दिख रहे होंगे कि कल शाम को हमने धोए थे तो गीले ही हो रहे थे, तो हमने छत में ही ऐसे ही छोड़ दिए थे। तो अब धूप आ गई है तो वो सूख जाएंगे। और आजकल जो है ठंड के टाइम में ना कब ऐसा होता है कि कब धूप आए, और जब धूप आएगी तो तब जाके जो है काम वगैरह करेंगे, तो बस यही रहता है। तो यहाँ पे जो है झाड़ू भी मेरा कंप्लीट हो गया है। थोड़ा बहुत पर आपको सीढ़ियाँ दिख रही है, वहाँ पे झाड़ू लगाना है मुझे। तो चलिए फटाफट से लगाती हूँ फिर झाड़ू। फिर नीचे का काम भी करना है काफ़ी सारा, अभी नीचे के काम कुछ भी नहीं हुए हैं किचन के। तो सारा झाड़ू लगाने के बाद मैं आई हूँ अभी कूड़ा फेंकने के लिए। तो हमारी नदी के पास जो है कूड़ादान बना हुआ है, हम लोग ऐसे ही जो है कूड़ा नहीं फेंकते हैं। और आप ये देखिए नदी का व्यू, मैं कब से आपको दिखाया नहीं है। और यहाँ पे बना है मनरेगा के द्वारा जो है मंदिर है यहाँ पे पास में, तो उसके लिए यहाँ पे वॉशरूम वगैरह सारे मतलब बने हुए हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। तो जब यहाँ पे कुछ भी फंक्शन वगैरह होता है मंदिर में तो तब जाके वॉशरूम वगैरह ओपन होते हैं। तो अभी आपको दिखाती हूँ कि हमारे खेतों में भी क्या क्या हो रहा है, क्योंकि मैं कब से खेत में गई नहीं हूँ। परसों ही गई थी पीछे खेत में, जब मैंने आलू जो है खोदे हुए थे। तो नीचे जो नदी के पास है उन वहाँ पे जो है हम आए नहीं थे, मैं आई भी नहीं हूँ कब से, तो मैंने देखा भी नहीं कि खेत में क्या क्या लगा हुआ है। तो आपको भी दिखाऊंगी, पहले फेंकती हूँ कूड़ा। तो ये देखिए खेत में हो रहे हैं करेले। और तो सबसे पहले जो है मैं इन करेलों को तोड़ लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी लगाया हुआ है हमने लहसुन, ये देखिए यहाँ पे लहसुन लगाया हुआ है। और यहाँ पे जो है अभी ये खेत जो है खाली हो रखे हैं और यहाँ पे लगाए हुए हैं मेथी। मेथी के पौधे भी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा प्यारी हो रही है, लेकिन बहुत ही काफ़ी दूर दूर पे हो रही हैं, कहीं पे ज़्यादा हो रही हैं वहाँ पे देखिए, और कहीं कहीं पे तो हो नहीं रही है। इस तरीके से यहाँ पे भी और इसमें भी जो है मेथी ही लगाई हुई है, ये देखिए।
ये देखिए। और वैसे अभी खेत खाली हुए हैं। और तो अब मैं आ गई हूँ ऊपर के खेतों में और देखती हूँ यहाँ पे क्या लगाए हुए हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं भी यहाँ पे आई नहीं हूँ। तो अभी मेथी ही लगी हुई है। ये तो भाभी लोग का खेत है। और ये देखिए अमरूद के पेड़ इतने बड़े हो चुके हैं। तो ये पापा ने जो है मोटर के पानी से जो है सींचा हुआ है। ये देखिए इसमें जो है मेथी काफ़ी अच्छी हो रखी है। यहाँ पे मेथी लगाई हुई है और यहाँ पे जो है लहसुन लगाए हुए हैं। और ये इनकी मम्मी ने जो है गोड़ाई भी करके रखी हुई है, मतलब गोड़ाई की है लहसुन की, कल ही की है। ये देखिए। और ये देखिए मिर्च अभी जो है मिर्च इनमें हो ही रही है। तो ये चल जाएंगे हमारे कम से कम एक महीना और चल जाएंगे अगर इन पौधों को हम निकालेंगे नहीं तो। तो बस बाकी अभी जो है खेत में सिर्फ लगाया हुआ है मेथी और यहाँ पे लहसुन, बस इतना ही है। और बाकी अभी जो है खेत खाली हुए हैं, किसी ने भी कुछ लगाया नहीं है, भाभी ने भी नहीं लगाया है। तो चलिए फिर जाती हूँ घर, फिर मिलती हूँ आपसे। डस्टबिन और जो है करेला वहाँ पे रख के आई हूँ।
और यहाँ पे देखिए हमारे काम करने वाले जो अंकल लोग हैं वो भी आ गए हैं, क्योंकि आजकल पेंट का काम चल रहा है। Diwali के साथ साथ हमारे घर में शादी भी है। तो यहाँ पे ऊंचाई में पेंट करने के लिए अंकल लोग जो है एक सीढ़ी को दूसरे सीढ़ी से अटैच कर रहे हैं, रस्सी से वो लोग बांध रहे हैं। तो ताऊ जी भी मेरे जो हैं घर से आ गए हैं, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। और इस बार जो है शादी का घर है, इसलिए शादी की वजह से जो है अभी हमारे अंदर जो है बिल्कुल भी पेंट नहीं हुआ है कमरों में, स्टार्टिंग ही नहीं हुई है, सिर्फ अभी बाहर का ही चल रहा है। तो इस बार जो है Diwali हमें शायद ऐसी ही बनानी पड़ेगी, क्योंकि जब तक अंदर पेंट नहीं होगा तब तक सफाई नहीं हो सकती है, आपको भी पता है। तो वैसे तो अभी 4-5 दिन हैं, तो शायद देखते हैं क्या पता तब तक हो जाए। और बाहर बाहर पे ही अभी हमारा, बाहर पे भी अभी हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो अंकल जी दो को पेंट लगाने लग गए हैं। तो चलिए फिर करते हैं हम भी अपना काम, और मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।